हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, हम लोग ने रैदास के पद के अंतर्गत जो पांच पद दिए गए हैं उसको पूरी अच्छी तरह से पढ़ा है। इसके साथ ही साथ मैंने छोटे-छोटे प्रश्न यानी एमसीक्यू में जो प्रश्न पूछे जाते हैं और संक्षिप्त उत्तर वाले जो प्रश्न होते हैं उस पर मैंने एक वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है। यानी रैदास के पद से संबंधित छः वीडियो यूट्यूब पर अपलोड है। आप में से जिन बच्चों ने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, जहां पर मैंने इन सारे वीडियो का लिंक दे रखा है। आज मैं रैदास की भक्ति भावना से संबंधित प्रश्न के उत्तर को लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। तो बिना देर किए मैं आज का यह विषय आरंभ कर रही हूँ। खूब ध्यान से सुनिए, खूब मन लगाकर सुनिए, क्योंकि परीक्षा में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप इसका उत्तर कैसे लिखेंगे यह मैं आप लोगों को बता रही हूँ। खूब ध्यान से सुनिए और देखिए। प्रश्न, रैदास की भक्ति भावना का परिचय दीजिए। उत्तर देखिए, रैदास एक संत कवि थे। रैदास जी की भक्ति भावना समाज के व्यापक हित की कामना तथा मानव प्रेम से ओतप्रोत थी। तो रैदास जी के बारे में हम सब क्या जानते हैं कि वे एक संत कवि थे और उनकी भक्ति भावना सिर्फ भगवान के प्रति निवेदन नहीं है, बल्कि पूरे मानव समाज के कल्याण की बात उसमें कही गई है। उन्होंने अपने चिंतन और सत्संग के प्रभाव से धर्म के वास्तविक स्वरूप को समझा और अपने पदों में इसी का गायन किया है। तो उनके अनुसार धर्म क्या है? मानव सेवा धर्म है। उन्होंने इसी का चिंतन किया, मनन किया और इसी को उन्होंने अपने पदों में भी व्यक्त किया है। भक्त रैदास अपने को ईश्वर के बिना अधूरा मानते हैं। वे ईश्वर को अनन्य मानते हैं। अनन्य माने सबसे अलग, सबसे बड़ा। भगवान को श्रेष्ठ मानते हुए उन्हें चंदन, घन, चंद्रमा, दीपक, मोती मानते हैं और खुद को पानी, मोर, चकोर, बाती, धागा और सोना के रूप में मानते हैं। आपने पढ़ा ही है कि उन्होंने क्या कहा है, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। यानी उन्होंने भगवान को किस रूप में माना? चंदन के समान माना। और स्वयं को किस रूप में माना? पानी के समान। जैसे चंदन को जब पानी में घिसते हैं तो क्या होता है? पानी में कोई सुगंध नहीं है, लेकिन चंदन के घिसने के कारण पानी भी सुगंधित हो जाता है। तो भगवान को उन्होंने इस रूप में स्वीकार किया है। आप लोगों ने पढ़ा ही है, मैंने रैदास के प्रथम पद के अर्थ को भी समझाया है। आप वहाँ भी उस वीडियो को अच्छी तरह से देख करके इस बात को खूब अच्छी तरह से समझ सकते हैं।
वे कहते हैं कि ईश्वर की साधना एकाग्रचित होकर प्राप्त किया जा सकता है। वे स्वयं को गुणहीन तथा ईश्वर को गुणों का आगार मानते हैं। रैदास जी ने ये बतलाया है कि अगर आप ईश्वर की साधना करना चाहते हैं तो आपको पहले मन को एकाग्रचित करना होगा, मन को शांत करना होगा। उन्होंने स्वयं को गुणहीन माना और ईश्वर को क्या माना है? गुणों का भंडार, गुणों का आगार। क्या कहते हैं देखिए, गुण सब तोर मोर सब अवगुण, कृत उपकार न मान। वे यह कहते भी हैं कि मेरे अंदर सिर्फ बुराई है, अवगुण है, किंतु सारा गुण किसमें है? ईश्वर में है। ईश्वर की भक्ति के लिए चित्त यानी मन को चंचल न रखकर शांत रखने की आवश्यकता है। यदि आप ईश्वर की भक्ति करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने मन को शांत रखना होगा। तो देखिए, आप लोग जब पढ़ाई लिखाई भी कर रहे हैं तो इस बात को ध्यान रखिए, अगर खूब अच्छी तरह से पढ़ना है, खूब मन लगाकर पढ़ना है, तो आपको पहले अपने मन को शांत करना पड़ता है। अगर आपका मन चंचल है, अगर आपका मन इधर उधर भटक रहा है तो आप देखेंगे आपको कुछ भी याद नहीं होता है, आपका पढ़ाई में ही मन नहीं लगता है। तो जैसे ईश्वर की भक्ति है, ठीक वैसे ही पढ़ाई भी है। पढ़ाई भी तो एक भक्ति है। तो आप इस बात को इस तरह से समझ सकते हैं कि जैसे पढ़ने के लिए मन को एकाग्रचित होना होता है, मन को शांत करना पड़ता है, ठीक ईश्वर की भक्ति के लिए भी मन को एकाग्रचित बनाना होता है, मन को शांत रखना होता है। रैदास जी ईश्वर को सर्वव्यापक तथा स्वयं को लघु माना है। ईश्वर आनंद स्वरूप है तथा सृष्टि के कण-कण आकाश से पाताल तक व्याप्त है। आज तक शिव, सनकादिक ऋषि तथा ब्रह्मा जी ईश्वर का आदि और अंत नहीं जान सके हैं। तो रैदास जी ने क्या माना है कि ईश्वर जो है सर्वव्यापक, हर जगह है, सृष्टि के कण कण में है। और कहा जाता है कि बड़े बड़े ऋषि मुनि ईश्वर के बारे में जानने के लिए पूरा जीवन गंवा दिए, लेकिन उन्हें ईश्वर का रहस्य आज तक नहीं मालूम हुआ है। और कहा भी जाता है कि ईश्वर क्या है, एक ऐसी किताब की तरह है जिसका प्रथम पेज नहीं है और उसका अंतिम पेज नहीं है। यानी हम ईश्वर का आदि भी नहीं जानते हैं और ईश्वर का अंत भी नहीं जानते हैं। तो ईश्वर ऐसे ही हैं। ईश्वर को इसलिए कहा जाता ना, आदि है ना इसका अंत है। तो ईश्वर के बारे में ऐसी राय जो है, ऐसे विचार जो है रैदास जी के भी हैं। वे कहते हैं, चरण पताल शीस असमाना, सो ठाकुर कैसे संपट्टी समाना। यानी कहते हैं कि ईश्वर सर्वव्यापक है, विराट है, विशाल है। और हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इतने मूर्ख हैं कि ईश्वर को एक छोटे से घर में रखने की कोशिश करते हैं, एक मंदिर बना कर रखते हैं, एक मस्जिद बना कर रखते हैं, एक मठ बना कर रखते हैं। किंतु ईश्वर तो इतने विशाल हैं, उनकी विशालता के बारे में क्या कहा है, चरण पाताल, उनका एक पैर कहाँ है, पाताल में है, शीश कहाँ है, आसमान में है। यानी चरण है पाताल में, शीश है आसमान में। ऐसे भगवान को, ऐसे विराट भगवान को हम लोग क्या कर रहे हैं, एक मंदिर बना करके रख रहे हैं। तो ये तो हमारी मूर्खता है कि हम ईश्वर के विराट स्वरूप को समझते ही नहीं हैं।
ईश्वर की प्राप्ति में सबसे बड़ी बाधक है माया। माया के बंधन में बंद कर मनुष्य कभी मुक्ति नहीं प्राप्त कर सकता है। माया की गांठ को खोलने के लिए ईश्वर की कृपा की आवश्यकता है। अब देखिए, ईश्वर को पाने के लिए सबसे बड़ी बाधक क्या बताया? माया। ये माया है क्या? आप लोगों को ये नया शब्द लग रहा है, माया है क्या? ये माया क्या? ये सांसारिक माया आकर्षण, संसार में जो सारी वस्तुएं हैं यही तो माया है। जैसे किसी को बहुत अच्छा कपड़ा पसंद आ गया तो क्या होता है, जब वो कपड़ा नहीं मिलता तो उसके लिए दुख होता है। किसी को कोई कलम पसंद आ जाती है तो वो कलम जब उसे नहीं मिलता है तो उस कलम को के लिए दुख होता है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग माया कहते हैं। आपके पास एक अच्छी कलम है, कोई आपसे ले लिया, इस बात से भी आपको दुख हो जाता है कभी-कभी। तो माया यही है कि हम संसारिक लगाव को छोड़कर कभी आगे बढ़ ही नहीं पाते हैं, हम ईश्वर की साधना कर ही नहीं पाते हैं। अगर ईश्वर की साधना करनी होगी तो ये जो सांसारिक आकर्षण है इससे दूर होना होगा, इसे समाप्त करना होगा। रैदास जी क्या कहते हैं देखिए कि माया के बंधन में बंधकर मनुष्य कभी मुक्ति नहीं प्राप्त कर सकता। और क्या कहते हैं, राम बिन संशय गांठ ही न टूटे, यानी भगवान की कृपा के बिना ये बंधन जो है, ये गांठ जो है संदेह का, ये कभी टूटता नहीं है, समाप्त होता नहीं है। रैदास जी कहते हैं कि काम, क्रोध, मोह, मद और माया, ये पांच विकार हैं। विकार माने बुराई। संसार में पांच बुराई क्या है? काम, क्रोध, मोह, मद, माया। मोह माने आकर्षण भी हो सकता है, लगाव होगा, मद माने अहंकार, माया माने आकर्षण। जिसने मनुष्य को संसार में फंसा रखा है, जब तक हमारे ऊपर ईश्वर की कृपा नहीं होती हमें पंच विकारों से मुक्ति नहीं मिल पाती। यानी इन पंच विकारों से मुक्ति पाने के लिए हमें क्या करना होगा? ईश्वर की कृपा पानी होगी। रैदास जी ईश्वर की भक्ति के लिए दिखावा बाह्याडंबर का विरोध किया है। उन्होंने ईश्वर की भक्ति के लिए सहज समाधि पर बल दिया है। तोड़ू न पाती पूजो न देवा, सहज समाधि करो हरि सेवा। देखिए रैदास जी क्या कहते हैं। रैदास जी कहते हैं कि वो ईश्वर की पूजा करना चाहते हैं, लेकिन ईश्वर की पूजा के लिए वो कोई दिखावा नहीं चाहते, कोई बाह्याडंबर नहीं चाहते, उसे बेल पत्ता फूल इत्यादि की कोई आवश्यकता नहीं है। वो मन से ईश्वर की साधना करते हैं, जिस साधना को कहा गया है सहज साधना। जिसके मन में ईश्वर के प्रति प्रेम होगा उसे ही ईश्वर की भक्ति की प्राप्ति होती है। उन्होंने ईश्वर को पारस पत्थर के रूप में माना है, जिसके संस्पर्श में आकर लोहा रूपी इंसान यानी भक्त भी सोना सा मूल्यवान बन जाता है। तात्पर्य यह है कि ईश्वर की कृपा के बिना मनुष्य का कल्याण नहीं होता है। तो रैदास जी क्या बताते हैं, किसकी मुक्ति होगी? जिसके मन में ईश्वर के लिए प्रेम होगा, उसी पर ईश्वर जो है अपनी कृपा करेंगे। ईश्वर पारस पत्थर के समान है। पारस पत्थर यानी जैसे उसे लोहा में अगर छुआ जाए तो पारस पत्थर के संस्पर्श में आके लोहा क्या बन जाता है? सोना, मूल्यवान। ठीक हम भक्त भी वैसे ही हैं। यदि हमें ईश्वर का संस्पर्श मिल जाए तो हमारी भी मुक्ति हो जाती है। जब तक मनुष्य के मन में भक्ति भाव दृढ़ नहीं होगा तब तक मनुष्य को ईश्वर की प्राप्ति नहीं होती है। यानी ईश्वर को पाने के लिए अपने मन में भक्ति की भावना को दृढ़ बनाना होगा, मजबूत बनाना होगा। मन के अंदर हमारा मन शांत नहीं है, हम हम भगवान पे ध्यान नहीं लगा सकते हैं, हमारे मन में भक्ति का भाव दृढ़ ही नहीं है। हम जब भगवान का ध्यान करते हैं तो हमारा मन इधर उधर की बातों में भटकता है, तो हमें कभी भी ईश्वर की प्राप्ति नहीं होगी, हमें कभी भी ईश्वर की कृपा नहीं होगी। इस बात को रैदास जी ने कहा है। इस प्रकार संत रैदास की भक्ति दास्य भक्ति है। उन्होंने ईश्वर से सेव्य सेवक संबंध स्थापित किया है। वे मानते हैं कि उनके प्रभु सभी प्रकार से उनसे श्रेष्ठ हैं। वे सही अर्थों में ईश्वर के भक्त हैं। तो रैदास की भावना कैसी है? दास भक्ति है। उन्होंने कहा है ना, प्रभु जी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करे रैदासा। उन्होंने ईश्वर को स्वामी यानी मालिक माना है, खुद को दास या नौकर माना है। और इसके साथ ही साथ रैदास जी का कहना था, मन चंगा तो कठौती में गंगा। यानी अगर आपका मन साफ है तो सामने जो एक बर्तन रखा हुआ है उसका जल भी में गंगा के जल के समान पवित्र है। तो ईश्वर को ढूंढने कहीं दूर जाने की आवश्यकता नहीं है। ईश्वर को हम अपने अंतरात्मा में ही ढूंढ सकते हैं। अपने मन को बुराइयों से दूर करें, मन को एकाग्र करें, अपना मन ईश्वर में लगाएं। तो रैदास जी सही अर्थ में ईश्वर के भक्त हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि रैदास जी की भक्ति भावना आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर करें। जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ हैं। धन्यवाद।